विश्मिल्ला रहां रहीम उसके बाद आपने जाके किताब को भी देखा होगा कि उसको अंदर अपनी अंडिस्टेंडिंग अपना दमाग लगाने की कुशिश की होगी और उसमें फिर कोई आपका कोई क्यूरी अगर कोई आती है तो आज के दिन स्टार्ट में हम दिसक्स करनें लेकिन अक्सर और बेश्टर हमें उसमें क्यूरी नहीं आती तो अच्छी बास है चलें आइ अच्छा जी चलें कल हमारी डिस्कुशन चल रही थी इकनामिक सिस्टम के होले से और आज हम कोशिश करेंगे इकनामिक सिस्टम को डिसकस करें और साथ में Islamic economic system उसकी discussion तक हम पहुंच सके और कल हम आज और कल में ये दोनों चीज़ें complete करेंगे कोशिश करके जी economic system हमने क्या का था कि वो जो तीन basic question थे what to produce, how to produce and for whom to produce उनकी discussion थी कि जनाब वो कौन उनके ओपर डिसीन लेगा तो command economy या century plan economy या इसको हम socialist economy केमिनिजम की बातें करते हैं तो उसको हमने कहा कि वहाँ पे central decision making होगी एक ही जो government है या रियासत है वो decision लेगी और वो हमारी ये कल discussion थी फिर कहा कि जी के लेजिस्ट फेर, free market economy उसके अंदर हमने कहा जी के free है demand and supply वो decide करेगी उसके अंदर कोई control नहीं होगा उसको बगएर control के बगएर navigation के वो चलेगी और economy अपनी direction हुद तैक करेगी उसके अंदर कोई किसी किसम की बाहिस से को बिरूनी शक्स उसको control नहीं करेगा economy अपनी मामलाथ तो उससे अपने mechanism के जरीए से demand and supply के control करेगी और फिर का गए इन दोनों से हटके एक mixed economy है combination of market forces and central planning कुछ चीजें market के अपर छोड़ दी market decide करेगी यह कुछ चीजों के अंदर कहा कि यार ऐसा नहीं है यह नहीं होगा कि cigarette अगर लोग कहते हैं कि हमने cigarette पीने है तो cigarette की जो production है उसके पर हम control रखना चाहेंगे as a society we would like कि जी के हर शक्त को cigarette जिसको पीने है वो cigarette available ना हो उसके पर मुश्किल करें तो वो जो good resources and goods goods ऐसी good जो के welfare of society के लिए उसके उपर जड़ा तो जो सिर्फ लोगों की ख्वाहिश के मताबद सिर्फ चीज़े ना चलती रहे यह क्वेस्टन कहीं दफार आया है features of planned economy differentiate between planned economy and market economy and what is the characteristics of mixed economy तो यह कि इस तरीके के साथ वो question of and non को ज्यादा frequently नहीं पूशता लेकिं of and on पूशता है कि ट्रेक्टिस्टिक्स बता दें economy के plan economy के या differentiate करने या उसके कोई mixed economy के benefits and drawbacks कोंसे हैं वो बता दें ठीक है लिए इस नहीं हाथ ते इसको हमें discuss करना है कि कई दफा वो पूच लेता है जुरूरी नहीं है कि हर दफा पूचे important तो हर जो लख लिखावा किताब में important तो है बट उसकी understanding हमें इस इंदासे लगी किताब के वो पेपर में पूच्टा कहते हैं तो वो मैंने बता दिया क्रेक्टिस्टिक भी पूचता था drawbacks benefits भी पूचता है comparison भी पूचता है ठीक है जी और क्या जी planned economy सबसे पहले planned economy government decide करती है allocation of resources dependent होता है system पूरे का पूरा state के उपर the motivations for this are not certain however this style of economic system was prevailed throughout the Soviet Union Soviet Union जब था 1989 से पहले तक with some countries only fully abandoning it at the turn of 2000 इस सदी के start के उपर उसको खतम कर दिया लेकिन नार्थ कोरिया के अंदर अभी भी इसकी example हमाई सामने नदर आती है क्रंट आज के दोर के अंदर नार्थ कोरिया के अंदर state control करती है resources state बदाती है क्या चीज़ पर ड्यूस हो नहीं है क्या नहीं हो नहीं क्या आपके जो जो state के residents हैं वो किस चीज़ को समाल कर सकते हैं किसको नहीं समाल कर सकते लेकिन बाकी सब लोगों ने इसको खतम कर दिया रशिया में भी अस तरीके से नहीं है चाइना में भी उस तरीके से नहीं है मिक्स एकानोमी की तरफ वो मूव कर चुका है चाइना भी कर चुका है रश्या भी कर चुका है वो अब प्राइवेट ओनर्शिप के कॉंसेप्ट को भी इंक्लूड कर रहे हैं अपने सिस्टम के अंतर ठीक है जी फीचर्स के हैं एक सेंट्रल बाड़ी होगी जो सारे प्राइवेट ओनर्शिप का कॉंसेप्ट नहीं था डिक्री डिक्री क्या होती है करते रहा है कि यार कोड की डिक्री या डिक्री आगी है यह हमारा केस चल रहा था उस केस का फैसला आ गया है सैसले को डिक्री करते हैं कोड की यानि के मतावख कनून ने यह कह दिया है अब उसके नदर कोई आएं बाएं शाहें की गुण जाइश नहीं रही, और रहो गया, बिल्कुल, तो आएं बाएं शाहें रही कहाती। agriculture के यह वाली product कास्ट की जाएगी तो आप अपनी मर्दी से को दूसरे product महाँ पर कास्ट नहीं कर सकेंगे बनावान आपको उसकी state की decision को मानना पड़ेगा और factor prices are set by central planning body factor prices factor कौन से थे जो factor of production की prices हैं कि labor को किसनी prices मिलेगी land की कितना आपको rent मिलेगा land labor capital entrepreneur को कितना profit मिलेगा उन सब की factor prices को central planning body ही decide करती है क्योंकि central यह सब्सक्राइब करती है benefits and drawbacks के हैं कुछ benefits भी है कुछ drawbacks मिलेगी है benefit के जनाब need of society कि उसके मताबिक हम बात करेंगे जरूरत है गंदम की तो हमारी जमीन के उपर गंदम की काश्ट हो ऐसा ना हो कि लोग उसके उपर जो पोस्ट जिससे हिरोईन बनती है उसमें profit ज्यादा होगा वो लोगों की intention ये नावजिसान अफगानिस्टान के इन्रम देखते हैं जमी कि इन कल्टिवेशन जो होती है वो पोस्ट की फ़तर उसी कास्ट कर लेते हैं क्यों उसके अंदर नफ़ा जाना होता है लेकिन वो अर्टिमेटली आपकी सुसाइटी के लिए ओवराल इससे बैट प्रॉडिक्ट तो गोर्मेंट जब रिसाइड करेगी तो नीड अफ सुस कास्ट भी गोर्णनेंट मेंट जदर रखेगी जब कोई प्राइवेट बंदा फैक्टरी लगाता है तो ओक देखेगा अच्छा यार फैक्टरी लगाता हूं कोशिश करता हूं कि मैं जो गंदा पानी है ना उसको नाले में फैंक हूं उसको मैं साफ ना करूं जो उसके अ हुँ लेकिन गौर्णमेंट लेवल पर जब बात होगी तो वो गौर्णमेंट देखे की नहीं यह जहां वेट के लिश केंदर कवर्णमिकल इतने फैंकेंगे क्योंकि government economic decision तिरफ एक element के उपड़ नफा कमाने करीद नहीं ले री government economic decision welfare of the human being के element के उपड़ ले रही है clear रही? benefits के दर हम बात कर रहे हैं Central economy के benefits need of society की बात हो गई, social cost की बात हो गई, full employment हो गी क्योंकि government decide कर ली है government कहेगी तुम न इस entire काम करना है तुमने this对 में करना है तुमने data करना है इस दमीन के और यह काह चाहिपीज हों का सब्चा हो गाई इस दमीन के पर यह तो कोई जमीन खाली नहीं रह सकेगी कोई बंदा जो ऊचा है वो फारग नहीं रहेगा सब को गवर्मेंट कहीं ना कहीं इंगेज करके उनसे एक्वामिक एक्टिविटीज के अंदर उनका हिस्था पहुंचा देगी ऐसा नहीं हो सकेगा कि किसी ने गंदम की कास्ट की दूसरे ने भी गंदम की कास्ट कर दी तो पहुत ज़्यादा» b और जो दूसरी तरफ नुक्सान हो गया कि हमें एक टपास ना मिल सकी तो वह जब गुवर्मेंट डिसाइड कर रही होगी सेंटर लेवल के पर तो डूपलीकिशन ही हो सकेगी प्रॉपर थाही तरीके के साथ कम्प्लीट प्रोडक्शन हो सकेगी परमिट्स लॉंटर्म इंड यूनिट लगाते हैं फिर कुछ पार्ट हमारे जो दूसरे प्रविंट में बन रहे हैं उनकी फैक्ट्री भी हम यहां पे लगा देंगे ताकि मल्दीख से तो लॉंग टर्म प्लैनिंग भी इसका हिसा बन सकती है असामी के साथ जब चेंट्रल होगी मोर एक्वल क्लास ले इकानमी और कंसेट्ट था कि जो CEO है वो भी उतनी ही उसको salary मिलनी चाहिए उतनी ही उसकी जरूरिया आता हैं जितनी के कोई PM की या स्वीपर की जरूरिया आता हैं तो क्लास लेस, classes नहीं होती, segregations नहीं होती, आपके society के दरम्यान में same equal होते हैं इंसान सारे के सारे, तो यह तो कुछ benefits सामने देखे, clear हैं जी benefits, जनाब और जनाबाद, अच्छा आप कुछ नुकसानात में हैं, नुकसानात कौन से हैं, profit motive नहीं है जी, तो जो इंटर्पने हो रहा हैं वो क्यों काम करेगा, inefficiency हो जाएगी, एक गमीन वाला था, जिसके पास एक एकर गमीन थी, उस को government ने order दिया, कि तुमने जनाब इसको पर गंदम होगानी है, दूसरी जनीवाले को भी order दिया, तुमने गंदम होगानी है, अब government के order के मताबिक वो बस गंदम होगाएंगे, ये कोशिश नहीं करेंगे कि गंदम में efficient production है, क्योंकि उनको मुनाफ़ा तो उस तरीके से नहीं नहीं मिलेगा, वो तो government ने decide करना है, factor cost हमने यहां बात की थी, factor cost, cost to be decided by जी government, ये जो हमारी बात थी, तो factor cost government ने decide की वी है, इसलिए उनको मुनाफ़ा तो अपनी मज़री गानी मिलेगा, तो वो motivated नहीं होगे, उस तरीके के साथ अपनी efficiency को increase करने के लिए, तो inefficiencies आएंग एगी, bureaucratic and slow to respond to changing needs of our technology, bureaucratic, central economy का सबसे बड़ा मसला है, कि ये bureaucratic है, अब वो जो कुछ चेंज आई है, किसी अलाके के अंदर, किसी जमीन के अंदर, किसी टेकनालोजी के अंदर, वो पहले नाब, पूरे central economy के अंदर, central जो planning दिवियन है, उस के अंदर जाएगी, वो discuss करेगा उसके social cost देखेगा, उसकी economic cost देखेगा, उसकी viability देखेगा, उसके पर एक committee बनेगी, फिर दो committee बनेगी, फिर वो उसको change को implement करने की कोशिश करेंगे, तो bureaucratic, कनून, असूल, उसके मताबर चलना पड़ेगा, और जबकि private organization के अंदर क्या होता है, यार अच्छा, ये machine परा के अंदर एक कुर्सी पंती थी, दूसरी machine से एक गेंटे के अंदर चार कुर्सीयां बन जाती है, चलो भाई, दूसरी machine लगा लेते हैं, उसमें हमारा efficiency बढ़ेगी, वो decisions क्यूंके, इंटर्नेर के bus में होते हैं, तो वो quickly decisions ले ले लेता, यहां पे decisions जो होने हैं, वो centrally होने हैं, इसलिए decision making इसनी quickly नहीं होती, bureaucratic environment होता है, consumer sovereignty नहीं होती, consumer sovereignty क्या है, खुद मुफ्तारी, sovereignty कहते हैं, खुद मुफ्तारी, उर्दू में उसको, तो जो consume करने वाला है, उसको पास खुद मुफ्तारी नहीं है, मुझे बास यह choice नहीं है, कि मैंने चावल खाने हैं, तो मै government ने अप्रूव किया था, चावल वो ही सिर्फ पकेगा, वो ही बनेगा, उसको पर government ने control किया, जी, और likelihood of corruption, corruption एक बहुत बड़ा issue है, जिसकी वज़ा से, चाइना में, corruption की सिदा, सिदा मौत है, capital punishment, मौत की सिदा देते हैं, कि resources क्योंकि इतने बड़े लेवल पर, अब एक factory वाला था ना, यह एक जमीन वाला, उसकी फसल की किसम, उसकी फसल की बात होती, तो वहाँ पे तो उसको थोड़े resources उसके पास थे, लेकिन आप central जो मिटी बैठी है, उसमें जो शखस बैठा हुआ है, वो पूरे मुल्क के factory को कंट्रोल कर रहा है, पूरे मुल्क की जमीनों को कंट्रोल कर रहा है, तो definitely उसके पास देखें, पावर कितनी है, आई समझ, अब जब इतनी पावर आती है, तो वहाँ पे corruption का भी चांस होता है, कि यार अच्छा, मैंने यह product बनाई आए, मेरी यह machine जो सिया ना, इसको patent कर हूँगा, कि मैं जो शक्स, इसका इंचार्ज है, उसको मैं जाके कूँ उसके पुरानी machine के हैं, कि सारी हतम करने, नई machine यह लगाए, यह efficient है, हो या ना हो, मैं उस बन्दे को bribe करनी कोशिश करूँगा था कि मुझे benefit मिल सके, और ultimately, क्योंकि उसके पास इतना इस्तियार है, इतनी पावर है, अच्छा जी, lack of economic and political freedom, economic and political freedom तो हमने बात की, वो है ही नहीं है, क्योंकि central control है, economic freedom नहीं होगी, political freedom भी वहाँ पे नहीं होती थी, क्योंकि economic को जब को ड्रोल कर लिया, तो political भी control हो गया, फिर market economies, market economies के हैं, market economy free, जिसको हमने बात की, टर्म डिसक्राइब, hands-off, hands-off approach, अज़ाम अज़ाम अज़ाए, navigation free, hands-off approach, navigation के बगैर, समंदर में किस्ती, समंदर की लेड़ों के मताबिक बस किस्ती चलती जाएगी, उसको कोई देख नहीं रहा, कोई देख बार नहीं का रहा, navigation free, hands-off approach, by a government, minimum, there should be minimum intervention with what the state does, within the economy, छोड़ दिया, उसकी, demand and supply की forces के पर, features के, reliance on the market price, market and price mechanism, demand and supply, अपने इसाब से बताएं, what to produce, how to produce, for whom to produce, private ownership, हर चीज़ की private ownership होती है, और factor of production होदी से control करते हैं, जो जमीन का मालक है, वो जमीन का मालक है, state मालक नहीं है, वो decide करेगा, उसने जमीन के उपर कौन सी चीज़ हुगानी है, कौन सी चीज़ नहीं होगानी, किस को उसने liberal पर रखना है, कौन सी machinery को इस्तमाल करना है, वो private ownership का concept है, private decisions लेते हैं, self interest and profit motive, motivated economic decision, मैं फिर वो उस machine को लगाँँगा, जो मुझे efficient production देगी, मैं फिर जमीन को उस फसल के लिए इस्तमाल करूँगा, जहां से मुझे ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा मिलता है, शायद मैं पोस्त कास्ट कर रहा हूँ ताके वहां से मुझे ज्यादा मिलेगा, और वेजी दें अधर फेक्टर पेमेंट सेट बाइ मार्केट, फेक्टर आप जो production है, पहले controlling economy में उसकी पेमेंट, उसकी कास्ट centrally fix होती थी, इसमें आप मार्केट फिक्स करेगी, आप गंदम हुगाते हैं तो गंदम तो end product है, गंदम हुगाने के लिए जो labor आपने रख मढ़ जाती है, जब labor supply ज्यादा होती है तो पर labor cost कम होती है, तो market forces factor of production की prices को भी determine करती है, benefits के हैं जी, consumer sovereignty, खुद मुफ़तारी, consumer is the king, client is the king, consumer केगा, आज अगर हम consumer केगा, के जी मुझे heroine चाहिए, उसको market heroine प्रवाइड करेगी, आज अगर consumer केगा, मुझे ice चाहिए, ice प्रवाइड करेगी, consumer अगर केगा, मुझे quran né P happy चाहिए, उसके उसके प्रवाइड करेगी, consumer केगा, कि मुझे secret चाहिए, उससे secret प्रवाइड करेगी, consumer is the king, consumer के जो जुरूरत होगी, market उसको मताबक चल रही होगी, वो direction लेगी इसमें प्लैंइंग बिरोर किसी नहीं है जो जो दरूरत है जमीन के ओपर गंदम काश बिल्डिंग बिल्डिंग मिनाना है बिल्निग नी बिनाने फैक्षिटी बिनानी फैक्षिज बिनानी फैक्षिटी बिनानी तिल्गन्दम कास करने दोड़ा कंदम काइस करने डायनमीक है, responsive है, अपनी जरूरत के मताबिग आप उससोच चेंज कर सकते हैं, requirement करताओं, choice की freedom है जो मर्जी आप कहेंगे वो मिल लेगा Freedom of Enterprise है जो चीज़ आप बनाना चाहते हैं आप Profit कमाना चाहते हैं Auto Adjusted Price Mechanism जो हमने मार्किट के अंदर भी देखा भी था कि Demand and Supply Forces Mechanism गो अर्जिस्ट करती है तो यह तो Benefits आदे Drawbacks Drawbacks कहेंगे Inequalities अमीर का गरीब गरीब का Focus क्या था Enterprise का Profit Private Ownership तो जो Profit कमाने वाला है वो कहाँ जो Profit कमाएगा गरीबूं से जो Consumers है उन से Profit कमाएगा तो Resources कहाँ पर Securate होना शुरू हो जाएंगे अमीरों के हाथों में जादा जाना शुरू हो जाएंगे गरीबूं के हाथों में कम प्रेंगे तो Inequalities तो सोशल Undesirable Resource Undesirable होगी Social Cost कुछ हतम कर देगा नहीं का नहीं यार पानी में chemical भी है जहर भी है तो कोई मसला नहीं मैं क्यों इतनी दर्द लूँ मेरी production हो रही है और वो product बीक रही है उसमें मुझे मनाफ़ा आ रहा है मैं ऐसे ही water treatment plant को लाँगा उसके लिए मुझे तनी effort करनी पड़ेगी cost आएगी मेरा profit कम होगा मैं क्यों इसको करूँ Luxuries के ओपर focus क्योंकि consumer के गाए तो consumer के अंदर भी अमीर लोग जोंगे उनकी बात को ज्यादा मानेगा क्योंकि वो ज्यादा नफ़ा नेंगे तो luxury के ओपर focus होगी necessity के ओपर नहीं होगा long term के ओपर impact आएगा आप short term में profit कमाने के चक्रों में पड़े होगे growth monopolies monopolies बन जाएगी क्योंकि concentration of wealth होगी monopoly, monopoly क्या होती है जहाँ पर competition कम हो जाए competition ना रहे producer concentrate होता जाए एक अकेला ही producer जहाँ वो product supply करता रहे वो monopoly होती है तो क्योंकि जहाँ पर एक ही शक्त या resources को हम देख रहे हैंगे एक private ownership है उस वज़यते वो profit ज्यादा से जादा कमाने कोशिश कर रहा है जब ज्यादा profit होता जाएगा तो वो डूसरे competition को मुश्किल कर देगा market में रहना और monopolies बनने की transit हो जाएगे exploitation होगी exploitation of weak economic agent exploitation होगी गुर्बत गरीबूं को बात नहीं माने जाएगे अच्छा जी clear है कुछ ज्यादा theoretical तो नहीं हो रहा है ज्यादा theoretical हो रहे है यह clear है का ज्वाब जी था जी किसका ज्वाब है understand कर रहे है क्योंकि यह आपने जाएगे बादे भी produce करना है पेपर में मैंने तो नहीं बोलना है या किताब से तो नहीं देखना concept अगर ठोड़ा सा क्लियर हो तो पेपर में ज्वाब देना साम हो जाता है अच्छा जी फिर आगे mixed economy mixed economy क्या है यह basically हम समझें कि दो आज कल की दुनिया में mixed economy ही नदर आती है ज्यादा आता है laser spare का और control economy का दोर गुज़र चुका है अब mixed economy की बातें ही ज्यादा है most countries children education को focus करना चाहेंगी हम यह नहीं चाहेंगे कि वो तिरफ profit के अपर ही छोड़ दिया जाए हम focus अपनी society के अपर रखना चाहेंगे हम यह नहीं चाहेंगे कि लोग नशे की चीज़ों के उपर कारुबार करें हम चाहेंगे society को गो इन्रोल करें तो दोनों को mix रखेंगे साथ में यह भी नहीं चाहेंगे कि सारा burden ज्यासत पर है हम यह भी चाहेंगे market forces आपस में decide करें market के मताबए consumer sovereignty भी हो तो दोनों का mixture जों से ना वो आप चाहिए features क्या है market mechanism फिर यहां पर important है और public private sectors के decision making होती है पेट्रोल की prices क्यों होंगी क्या होंगी पेट्रोल की prices जो हमारा augura decide करेगा oil and gas regulatory authority ऐसा ही ना पाकिसान में हर 15 दिन के बाद 30 दिन के बाद पेट्रोल की prices औगरा ने summary move कर दी प्राइम मिनिस्टर ने उसकी जाज़त दे दी यहां कभी ना cabinet में उसकी discussion होई तो वो असल में तो free market economy होती तो government को पेट्रोल की price fix करने की दुरूरत नहीं थी पेट्रोल को regulating ही करना था दुरूरत नहीं थी अब mix economy है इसलिए और पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है जो के हर शक्स की दुरूरत है पिर मोटसैकल में पेट्रोल डलना है गाड़ी में पेट्रोल डलना है फैक्शियों के अंदर जो जनेरेटर लगे हैं फैक्शियों के अंदर जो बॉइलर लगे हैं वूट को चलाने के लिए शायद पर्ट्रोल डीजल गैस वगरा कुछ चाहिए तो हर शक्स की दुरूरत है इसलिए economic activity के अंदर एक major factor of production है रेजर रा मेटीरियल है उसको फिर government करती है कि हम control करेंगे इसको simple market के उपर नहीं छोड़ देंगे कि market में लोग speculation की बेस के उपर के shortage आ रही है जी तो उसकी मजदादी और सप्लाइर उपड़ी और अपने मर्दी से करते हैं उस पर ना चले मार्किट के अदर प्लेयर्स को manipulate करने के लिए government price decide करती है अगर कोई government की price से हट kanine के कोशिश करता है ज्यादा प्रायस्मिन कोशिश करता है तो government आथि उसको पकड़ लेती है उसके उपर तो उसके खनूनी चारा अलु की price क्या होगी यहos चेर्स की price क्या होगी जो government decide नहीं करती यह नहीं government decide करती है वh two kids और यह चेर्ज की प्राइस market force आपस्मेंट करें कि इसके अदर mismanagement का यह speculation से लोगों के unrest का चांस कम है जहां पर लोगों के unrest का लोगों के welfare के उपर मसले की चांस होगा वहाँ पर हम इंटर्वीन करेंगे इसलिए गंदम की प्राइस इसने का मैं fix करूँगी फिर उसने का दूसकी प्राइस प्राइस कंट्रोल अथारिटी बना दी आज सब्गियों की प्राइस प्राइस कंट्रोल अथारिटी डिस्ट्रिक लेवल लोगों पर वह manage करती है तीक है state का रोल maintain framework अफ्लाव within economy and commerce regulate करती है कि अब कि अब हुद बोरो गया है आव तो नहीं बोरो गया है कि है थोड़ा सा हाँ है यह वही बात ने रिपीट हो रही है और वही शारी चीने और फिर रूसी में गवर्मेंट एलोगेट करेगी रिसोर्स उसके benefits होंगे उसके drawbacks होंगे जो वही बात ने थी ना dynamics of private sector benefits हो जाएंगे उसको पड़ लेंगे आप बारल इसमें कोई नहीं चीज़ कोई नहीं है यह सिर्फ एक है जिसको फोड़ा साथ देख लें कि नाफ फ्री मार्केट और planned economy यह जो एरिया है यह USA free market के ज्यादा नल्दीक है और नार्थ क लिए हमें लगता कि आज कल के दोर में planned economy के ज्यादा नल्दीक है बाकी लोग सिंगापूर यूके जर्मनी चाइना स्वीधन क्यूबा पाकिस्तान यह mix economy के पास आते हैं इनका शुमार mix economy के अंदरों कर अच्छा जी Islamic economic system Islamic economic system क्या है यह दो हमने पढ़ लिया आज के दोर के मताबिक mixed economy और फलाना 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 इस्लामिक इमामिक system क्या है आपकर क्या है अदिशा फिर्दा हम्डान नुमान निम्रा सद्दब कि इस्लामिक economic system के इस्लामिक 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 system के नदर आता है क्या उड़े आता है क्या सफवड़भू